देखो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक आदमी को बीस परसेंट का नुकसान हुआ छियानवे रुपये में एक आर्टिकल को बेचने पर, तो अपन को सोल्ड प्राइस बताना है यदि उसको पंद्रह परसेंट का फ़ायदा होता। देखो बीस परसेंट का नुकसान का मतलब क्या है कि उसने अस्सी परसेंट में बेचा हुआ और अस्सी परसेंट की कीमत दी है अपन को कितनी, नाइन्टी सिक्स रुपये। बीस परसेंट नुकसान का मतलब है उसने अस्सी परसेंट में बेचा हुआ और अस्सी परसेंट की कीमत दी है अपन को कितनी, छियानवे रुपये। तो आठ से ये कट जाएगा, आठ एकम आठ, आठ दूनी सोलह। दस परसेंट की कीमत का मतलब आ जाएगा बारह रुपये और सौ परसेंट का मतलब आ जाएगा एक सौ बीस रुपये। एक सौ बीस रुपये क्या आ गई, कॉस्ट प्राइस आ गई। ठीक है, अब अपन को क्या चाहिए, पंद्रह परसेंट लाभ चाहिए। पंद्रह परसेंट लाभ, पंद्रह परसेंट का मतलब क्या होता है, तो आप बोलो सर पंद्रह परसेंट का मतलब होता है थ्री बाई ट्वेंटी। तो इसका थ्री बाई ट्वेंटी निकाल लो, क्या दिक्कत है। इसका अगर अपन थ्री बाई ट्वेंटी निकालेंगे, ये जीरो से ये जीरो, ये कट जाएगा छः बार में और छः तीन अठारह, मतलब एक सौ बीस रुपये की उसकी कीमत है, अठारह रुपये का उसको लाभ चाहिए। एक सौ बीस रुपये की कीमत है, अठारह रुपये का मतलब पंद्रह परसेंट को उसको लाभ चाहिए, तो कितने में बेचना पड़ेगा, एक सौ अड़तीस रुपये में। सी ऑप्शन करेक्ट आंसर। ठीक है।